हेलो स्टूडेंट्स, class 9th में हमारा जो चैप्टर चल रहा है वो है त्रिभुज, और इसकी जो एक्सरसाइज है 7.2 वो हम स्टार्ट कर चुके हैं। इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर 2 देखने वाले हैं जिसका डायग्राम बगल में बना हुआ है, अगर आप अपनी बुक में देखें तो। तो डायग्राम को समझ लेते हैं क्या कहा है। त्रिभुज ए बी सी, आपको जो त्रिभुज दे रखा है, क्या है त्रिभुज? त्रिभुज ए बी सी में ये रहा त्रिभुज ए बी सी, इसमें ए डी भुजा कहाँ है? ए डी देखो ये है ए डी, ठीक है, ये है ए डी, स्केच से दिखा देता हूँ मैं, ये है ए डी, ये देखो ये है A D, B C, A D भुजा बी सी का, अब बी सी कहाँ है? ये रहा बी सी, बी सी का लंब समद्विभाजक है, ये इंपॉर्टेंट है समझना, लंब समद्विभाजक है। एक्चुअल में डायग्राम भी मैंने यहाँ पर ही बना रखा है। तो इसके बारे में कहा है कि ये इस पे लंब है, पहला शब्द क्या यूज किया है? लंब। तो लंब का मतलब होता है कि अगर कोई लाइन किसी दूसरी लाइन पे लंब है तो इसका मतलब है वो उस पे 90 डिग्री का कोण बना रही है। तो आपको ये दे रखा है कि ये जो लाइन है इस पे लंब है, इसका मतलब ये कोण भी 90 डिग्री है और ये कोण भी 90 डिग्री है। अगला, अगला जो शब्द यहाँ पर यूज हुआ है वो यूज हुआ है समद्विभाजक, मतलब कि ये जो लाइन है इसका समद्विभाजक है, तो इसका मतलब है कि इसको ये दो बराबर हिस्सों में बांट रहा है, क्योंकि समद्विभाजक का मतलब होता है, सम का मतलब होता है समान, द्वि का मतलब होता है दो, भाजक का मतलब होता है हिस्से। तो ये क्या कर रहा है, बीसी के दो बराबर हिस्से कर रहा है, तो एक हो गया बीडी और एक हो गया सीडी, ठीक है, ये चीज आपको दे रखी है। आगे देखें क्या कहा है, दर्शाइए कि त्रिभुज एबीसी एक समद्विबाहु त्रिभुज है। हमें दर्शाना है कि एबीसी एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें ए बी ए सी के बराबर है। तो सिंपल सी बात है, हमें इस क्वेश्चन में इस भुजा को इस भुजा के बराबर सिद्ध करना है। तो दिया क्या क्या है ये चीज हम देख लेते हैं। दिया है, सबसे पहले तो दे रखा है कि ये जो ए डी है वो बी सी पर लंब है, ए डी लंब है बी सी पे, ये लंब का चिन्ह होता है। अगर मैं इसको 1 मानूं, इसको 2, तो मैं ये भी कह सकता हूं कि एंगल 1 और एंगल 2 दोनों बराबर हैं 90 डिग्री के, ऐसा भी लिख सकता हूं मैं। अगला, बी डी जो है वो सी डी के बराबर है, बी डी किसके बराबर है? सी डी के। एग्जैक्टली यही शब्द लिखे नहीं हुए हैं, सिर्फ ये क्या है कि ए डी जो है बी सी का समद्विभाजक है, मतलब जो ए डी है वो बी सी को दो बराबर हिस्सों में बांट रहा है, तो एक हिस्सा है बी डी, दूसरा हिस्सा है सी डी। अब सिद्ध क्या किया जाना है हमें? हमें सिद्ध किया जाना है कि ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है, मतलब कि ये जो ए बी भुजा है ये ए सी के बराबर है। ए बी भुजा किसके बराबर है? ए सी के।
अगला, अब आते हैं प्रूफ में कि हम इस भुजा को इस भुजा के बराबर कैसे सिद्ध करें। तो उसके लिए हम इस त्रिभुज को और इस त्रिभुज को सर्वांगसम सिद्ध करते हैं। तो हम यह लिखेंगे त्रिभुज ए डी बी और त्रिभुज ए डी सी में, ज़रा नाम को दोबारा देख लें, tribhuj A D B, A D B और tribhuj A D C, A D C में। तो अब देखिए इनमें क्या-क्या चीज़ें बराबर हैं। पहले तो बराबर है एंगल वन एंगल टू के बराबर है। एंगल वन किसके बराबर है? एंगल टू के। क्यों बराबर है? क्योंकि दोनों के दोनों किसके बराबर है? नब्बे डिग्री के। अगला जो ये बी डी है ये सी डी के बराबर है। बी डी किसके बराबर है? सी डी के। क्यों? ये दिया है आपको, पहले से दे रखा है यहाँ पर, ठीक है। अगला इस भुजा को देखो, क्या नाम है इस भुजा का? ए डी है। तो आप लिखोगे ए डी बराबर है ए डी के, क्योंकि ये दोनों ही त्रिभुजों में आ रहा है, और नाम लिखोगे यहाँ पर उभयनिष्ठ, ठीक है, जिसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? कॉमन। तो इस तरीके से इन दो त्रिभुजों को सर्वांगसम सिद्ध करने के चक्कर में हमने तीन जो है बिंदु यहाँ पर दे दिए हैं। तो जैसे ही तीन बिंदु आप लिख लो, आप ये कहेंगे कि ए डी बी जो है वो सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज ए डी सी में। अब रीज़न क्या दोगे उसके लिए, आप क्या करो, कोई भी एक त्रिभुज पकड़ लो पहले। जैसे मैंने ये वाला त्रिभुज पकड़ लिया, इस त्रिभुज में क्या-क्या चीज़ तुमने यूज़ की है। एक तो ये भुजा यूज़ की है ना, ये वाली भुजा यूज़ की, इसको मैंने डार्क कर दिया। एक तो ये भुजा यूज़ की हमने, और ये वाला कोण यूज़ किया, और ये वाली भुजा का यूज़ किया। तो भुजा कोण भुजा, जिसको बोलते हैं साइड एंगल साइड। तो इस तरीके से ये दोनों त्रिभुज sas से क्या हो गए? सर्वांगसम हो गए। और सर्वांगसम होते ही इस त्रिभुज की सभी भुजाएं इस त्रिभुज की सभी भुजाओं के ऑटोमेटिकली बराबर हो जाएंगी। तो हमें कौन सी भुजाओं को बराबर दिखाना है? हमें दिखाना है कि ये जो ए बी है वो किसके बराबर है? ए सी के। तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं ए बी किसके बराबर है? ए सी के। और रीज़न यहाँ पर क्या देना है? सी पी सी टी। तो इस तरीके से बच्चों हमने इस क्वेश्चन को यहाँ पर कंप्लीटली सॉल्व कर लिया है। आई होप कि आपको ये पूरा सोल्यूशन समझ में आया होगा। Thanks for watching.